हादिक पंडिया की सपोर्ट में अब स्टीव स्मित आये हैं स्मित ने फांस अपील की है कि पुरानी बाते भूल कर वो मुबई इंडियन की कप्तान की रूप में हादिक पंडिया को सपोर्ट करे गुजराट से मुबई आने के बाद से ही पंडिया के दिन सही नहीं जा रहे है टीम लगातार हार रही है और फांस उन्हें जब कर ट्रोल कर रही है ऐसे में अब स्मित ने हार्दिक का सपोर्ट किया है PTI से बात करते हुए स्मित बोले जाहिर तोर पर पहले दो गेम्स में वो बू हुए मेरे हिसाब से दुर्भागे पून था मैं उन्हें हार्दिक को सपोर्ट करते देखना पसंद करूँगा जाहिर तोर पर यहां रोहित के बहुत सारे फांस है बहुत सारे लोग घुसा है कि वो अब टीम के कप्तान नहीं रहे लेकिन सारे लोगों को इससे आगे बढ़कर हादिक को सपोर्ट करना होगा वो एक कमाल के प्लेयर है गुजरात में उन्हें बहुत सारी सफलता मिली वो अब मुंबई की कप्तान के रूप में लोटे है सीनियर प्लेयर्स को उनकी मदद करनी होगी हालकि स्मित ने ये भी कहा कि बाहर बैठे लोगों के चलते मुंबई का ये बुरा हाल नहीं है वो बोले मुंबई इनियन्स के बारे में एक बात है कि ये टूर्नमेंट में अक्सर ही खराब शुरुआत करते है वो कई बार ऐसा कर चुके है मैं नहीं सोचता कि वो लोग बहुत चिंतित होंगे लेकिन उन्हें जल्दी से हालाद बदल ले होंगे ये अच्छा नहीं लग रहा तीन माच हाल कर टेबल में लास्ट पर है उन्हें बहुत जल्दी से चीज़े पलटनी होंगी बात हाल्दिक की करे तो वो हाल ही में सोमनाथ मंदिन में पूजा करते देखे गए थे हाल्दिक के बारे में हाल ही में पूर्व कोच रवी शास्त्री ने भी कुछ बात की थी स्टार स्पोर्च पर शास्त्री बोले थे ये इनियन क्रियेट टीम नहीं है ये फ्रेंच्जाइस क्रियेट है उन्होंने पैसे खर्चे हैं वो बॉस है ये उनकी पसंद है कि वो किसे कप्तान की रूप में चाहते हैं ठीक है मुझे लगता है कि कम्यूकेशन में और क्लारिटी के साथ इसे बहतर तरीके से हांडल किया जा सकता था अगर आप हादिक पंडिया को कप्तान की रूप में चाहते थे तो कह सकते थे कि हम भविश्य क्यों देख रही हैं हम बिल्ड करना चाहते हैं रोहित ने कमाल का काम किया था ये बात सब को पता है और हम चाहते हैं कि वो अगले तीन साल तक टीम की प्रोग्रेस में हाल्दिक की मदद करी मुंबई लगाता तीन मैच हाने के बाद संडे को दिली कापिटल्स के सामने होगी दिली एक जीत के साथ पॉइंट्स टेबल में नौवे नमबर पर है जबकि मुंबई दस वे इस वीडियो में बस इतना ही इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है सूरज ने और किताब वाला जैसे कई शोज ललन टॉप के हम सब एंकर्स हर हफते आप से करेंगे लाइव चैट देंगे आपके सवालों के जवाब ललन टॉप के न्यूजरूम में क्या होता है अर्ली एक्सेस ब्लॉग में दिखेगी न्यूजरूम की रोचक जानकारी और उठापटर ये मेंबर्शिप लेने के बाद सिने सन्यासी समेथ कई नए नवेले पॉड़कास्ट भी आप सबसे पहले सुन पाएंगे जो हमारे नए शोज पर स्तावित हैं उस पर भी आपकी राय ली जाएगी खास तोर पर क्योंकि आप हैं हमारे प्रीमियम व्यूवर इसके अलावा मज़िदार स्टीकर्स के साथ चैट कमेंट करके आप नज़र आएंगे सबसे अलग इन स्टीकर्स के स्केमाल आप यूट्यूब के चैट और कमेंट सेक्शन में कर पाएंगे इस मदेग लिए क्या करना होगा इस जुडाओ के लिए क्या करना होगा जाना होगा ललन टॉप के यूट्यूब चैनल पर और जॉइन बटन को प्रेस करना होगा फिर सिर्फ 69 रुपए महीने में मिलेगा ललन टाउप आनल एपल यूजर नीचे दिये लिंक पर क्लिक कर ल्टी प्रेमियम सब्सक्राइब करें